अच्छाम भासिलाई निशूलक सेवा दिदे आयेको अच्छामको बयल पाटा अस्पताल औहीले आर्थिक रूपले नाजुक अभस्था मापगेगोछा। निसुल का सेवा प्रदान गरने अनुमते लिये रा अस्पताल संचालन गरदे आये को पोसिबल हेल्थ अमेरिका को अनुदान मा नियाए हेल्थ नेपाल ले हाद जिक्न थाले पछी अस्पताल को आर्थिक अवस्ता खश किये को हो उपचार का साथै और उस्दी समेत निसुल का प्रदान गरदे आये को बयल पाट अस्पताल बाट अहिले बिरामी ले तेस्तो स्वाप माउन चाड़े का छन सायच कुरागर साथै चाए नुदान मा नियाए हेल्थ नेपाल ले पांच बर्ष को लागे निसुल का उपचार दिने अनुमत लिये रा एक जना एमबेबेएस डक्टर भाट उपचार सुरुवाद गरे को थियो सामान्य स्वास्ते सेवा पाउनोपनी गारोफर ने अच्छाम बासिक लागे बायल पाट उस्पताल को सेवा बर्दान साबित भायो बर्ष माँ दस देखी 12 हजार समा बिरामी ले बायल पाट उस्पताल बाट शेवा लिने करे का थिये अस्पताल मा उपचार का लागया अनुदान दी रहे को ग्वेरि सरकारी संस्ताले हाज जिकन ठाले पची पच्छिलोmen 4 बर्ष देखिये अस्पताल थला परन लागये को हो करमचारी लाई तसलाप खो आऊना समेट अस्पताल लाई हम्मे हम्मे परन ठाले को छा दाताले चार बर्षमा अच्छाम जिल्ला का लागी 40 करोड बजेट बिनियोजन गर्दा अस्पताल लाई 40 प्रतिस अत्पनी आये ना एसले अस्पताल मा अउसधिको स्टक कम हुनका साथ है ल्यावकाय रियेजेन सरुको अभाब हुना थालेको छा दाता हरुले अहिली सम्मा अस्पताल मा शाड़े दुई अर्बा रुपाया लगानी गरी शके कुछ तर अस्पतक दाताले बजेट बारे अस्पताल संग समझावताने गरे कुछाई न तेसेली प्रदेश्र इस्थाने सरकारलाई कमतीमा 12 करोड को बजेट उपलब्द गराई दिन आगरह गरियेको थियो तर अप्रदेश्र सरकाले अस्पताल का लागी 5 करोड बजेट बिनियोजन गरियो जुन अगिल्लो बर्षक को भन्दा 3 करोड कम हो एसरी 13 संस्था का साथ ही सरकारी पक्षेबाट समेत अस्पताल को जिम्मेवारी नलिदा अस्पताल को सिवा अस्तब्बेस्त बने कुछा जसको प्रत्यक्षे असर निम्न बर्ग का इस्थानिये मा परे कुछा निउस 24 टेलिवीजन का लागी अचामबाट टीवी जनलिस्ट धिरज कुमरको रिपोट